ओम शान्ति भोलानात सदेव शिव को ही कहते हैं शिव शंकर का भेद तो अच्छी तरह से समझा ही है शिव तो उंचे ते उंच, मूल वतन में रहते हैं और शंकर तो है सुक्ष्मा वतनवासी उनको भगवान कैसे कह सकते हैं उंचे पे उंच रहने वाला है एक बाप फिर दूसरे तबके में रहने वाले हैं दूसरे विभाग में कौन रहने वाले हैं तीन देवताएं वो है बाप वो है बाप जो उंचे ते उंच रहता है वो है बाप उंचे ते उंच रहता है शंकर तो अकारी है शिव है भूलानात ग्यान का सागर शंकर को ग्यान का सागर कह नहीं सकते भूलानात माना ऐसा नहीं कि बाबा कुछ समस्ते नहीं है सब कुछ जानते हैं समस्ते हैं लेकिन कोई भी बात दिल में हमारी नहीं रखते हैं इसलिए भूलानात ग्यान का सागर तुम बच्चे जानते हो शिव बाबा भूलानात आकर हमारी जोली भरते हैं आदी मध्य अंत का राज बता रहे है रचेता और रचना का राज बहुत सिंपल है शिव भूलानात क्या आकर के करते हैं बड़े बड़े विश्य मुनियाद भी इन सहज बातों को जान नहीं सकते हैं कितने बड़े आश्चिरिय की बात कि बड़ी-बड़ी फिलोसॉफी बताते हैं लेकिन मूल सत्य जो कितने सहज है वो भी नहीं बता पाते हैं जब वो रजोगुणी ही नहीं जानते थे तो तमुगुणी फिर कैसे जानेंगे तो अभी तुम बच्चे बाप के सनमुख बैठे हो बाप अमर कथा सुना रहे हैं सत्य ज्यान कथा के रूप में सुना रहे हैं ये तो बच्चों को निश्चे है कि बरो बर हमारा बाबा सच्ची सच्ची अमर कथा सुना रहे हैं भक्ति की शास्त्रों की अमर कथा भी जानते हैं और प्रक्तिकल में सच्मुच जो बाबा कर अमर कथा सुना रहे हैं वो भी हम जानते हैं इसमें कोई संशय नहीं होना चाहिए कोई भी मनुष्य हम को ये नहीं सुना रहे हैं भोला नात है शिव बाबा कहते हैं भोला नात बाबा क्या कहते हैं मुझे अपना शरीर नहीं है हम सब के पास अपने अपने शरीर है बाबा के पास अपना शरीर नहीं है मैं हूँ निराकार पुजा भी मुझे निराकार की ही करते हैं शिव जैनती भी मनाते हैं अब बाप तो जन्म मरण रहीत है निराकार है फिर जैनती भी मनाते हैं तो वो राज हम बता सकते हैं वो हे भुलानात जरूर आकर सभी की जूली भरेगा बाबा कहते हैं शंकर के आगे जाकर कहते हैं जूली भर तो पर वो तो जूली खाली करने वला है भरने वाला कौन है निराकार शिव बाबा अब वो कैसे भरेगा ये तुम बच्चे ही समझते हो देखने में कुछ भी नहीं आ रहा है लेकिन कैसे हमारा भाग्य भरेगा बाबा जोली भरेगा वो हम समझते हैं अवी नाशी ज्ञान रतनों की जूली भरते हैं यही नौलेज है ज्ञान सागर आकर ज्ञान देते हैं गीता तो वही एक ही है परन्तु संस्कृत श्लोक तो है ले मुरली ही गीता है बाबा जूग्यान देते हैं वही सच्ची गीता है इसमें संस्कृत के श्लोक की बात नहीं है बाबा क्यों नहीं संस्कृत बोलते हैं भोली माताएं संस्कृत आदी से क्या जाने माताएं हाथ उपर करो देखो बाबा ने कितने नश्य की बात कहीं माताओं के कारण बाबा कहते हैं वो कैसे संस्कृत जाने की उन्हों के लिए ही भोलानात बाबा आते हैं और खुशी की बात कि बाबा खास माताओं के लिए आते हैं ये माताएं तो बिचारी घर के काम में ही रहती है ये तो अभी फैशन पड़ा है जो नौकरी करती है वरना इतना कहां पढ़ना निकलना तो बाबा ने माताओं के लिए आये हैं इसलिए माताओं को ध्यान में रखकर सहज भाशा में मुल सत्य बात बताते हैं तो बाबा अब बच्चों को उँचे ते उँच पढ़ाई पढ़ा रहे जो बिलकुल कुछ भी नहीं पढ़े थे उन्हों पर पहले पहले कलश रखते हैं पढ़ाई का कितने अश्यरिय की बाद जो बहुत पढ़े लिखे विद्वान पंडित उसका रूल नहीं है भगवान के साथ जो नहीं पढ़े हैं उनको निमित बनाते हैं पढ़ाई के लिए यूं तो भक्तियां सिताए सब हैं राम आए हैं रावन की लंका से मुक्त करने हम आत्माए सिताए हैं भक्तियां हैं द्रौपदियां हैं बाबा आए हैं रावन की लंका से मुक्त करने अर्थात दुख से मुक्त करने फिर फिर तो बाबा के साथ घर ही जाएंगे और कहां जाएंगे याद भी घर को करते हैं कि हम दुख से मुक्ती पावे बच्चे जानते हैं कि बीच में, ड्रामा के बीच में किसको मुक्ती मिल नहीं सकती है अभी ही मिल सकती है अभी ही बाबा के साथ घर जा सकती है बीच में मुक्ती नहीं मिलती है सब को तमु प्रधान बनना ही है मुख्य जो फाउंडेशन है देवता धर्म का वो जल जाता है माना वो खतम हो जाता है विकारों की अगनी में वो धर्म ही प्रायह लोप हो जाता है बाकी कुछ प्रायह चित्र आद जाकर रहते है वो देवताई धारणाएं सारी खतम हो जाती है सिर्फ यादगार, मंदीर, चित्र, मुर्तियां रहती है लक्षमी नारायन का चित्र भी गुम हो जाए तो यादगार कैसे मिलेगा इतने देवी देवताओं की यादगार बनी है तो हम समझा सकते हैं कि जरूर वो इस भारत में आये हैं थे तब तो इतने यादगार बनते हैं बरोबर जानते हैं देवी देवताओं राज्य करते थे उन्हों के चित्र भी अभी तक हैं बच्चों को इस पर समझाना है तुम जानते हो लक्ष्मी नारायन के चित्र पर क्या समझाएंगे तुम जानते हो लक्ष्मी नारायन बच्पन में प्रिंस प्रिंसेज राधे कृष्ण थे फिर महाराजय महारानी बने विश्व महाराजन स्री नारायन और विश्व महारानी स्री लक्ष्मी बनते हैं वे है ही सतियोक के मालिक देवताएं कभी पतीत दुनिया में पैर भी नहीं धर सकते हैं पुरण पवित्र दुनिया में ही वो आते हैं स्री कृष्ण तो है ही वैकुंठ का मालिक प्रिंस वो तो गीता सुना न सके उस समय अवश्यक्ता भी नहीं देखो भूल भी कितनी भारी कर दी कृष्ण को भगवान कहा नहीं जा सकता कहा गीता ग्यान भगवान ने सुनाया निराकार ने और उस पर लिख दिया कृष्ण प्रिंस का नाम वो तो मनुष्य है दैवी देवी देवता धार्म का वास्तों में देवताएं ब्रह्मा विष्णु शंकर सुक्ष्मा वतन में ही रहते तो परमात्मा एक है देवताएं सिर्फ तीन है बाकी सत्युग में जो है वो दैवी गुणों वाले मनुष्य है वास्तों में देवताएं ब्रह्मा विष्णु शंकर तो सुक्ष्मा वतन में ही रहते हैं और यहां मनुष्य रहते हैं मनुष्य को सुक्ष्म वतन वासी नहीं कह सकते हैं ब्रह्मा देवताय नमाह कहते हैं विष्णु देवताय नमाह कह देते हैं वो है देवी देवताधर्मा श्री लक्ष्मी देवी और स्री नारायन देवताः मनश्य को ही चुरासी जन्म लेने पड़ते अभी तुम बच्चे जानते हो असल में हम देवता धर्म के थे इसलिए आज तक काफी भारतवासियों के नाम देवी देवता के नाम है किस किस के नाम देवी देवता के हैं हाथ उपर करो इतने सब के भाईयों में देखो और विदेशों में नाम अलग ही रखते Mr. Fox, Mixer Dog, Mr. Blacksmith भारतवासियों के नाम कितने अच्छे हैं देवी देवताओं के नाम है अभी तुम बच्ची जानते हो असल में हम देवता धर्म के थे और वो धर्मा बहुत सुख देने वाला है ये कोई कहना सके और धर्म वाले कहना सके कि वहाँ स्वर्ग में हम क्यों नहीं ये तो जानते हो ना कि वहाँ एक ही आदी सनातन देवी देवता धर्म था फिर बाकी और धर्म नंबरवार आते हैं ये तुम बच्चे समझा सकते हो फिर उनको कल्प वरिक्षिया चक्रक में बताना कि देखो आपका आना ही ड्रामा में द्वापरियुग से हैं ये अनादी बना-बनाया खेल है उसमें फिर सतियुग होगा और भारत में ही होना है क्योंकि भारत ही अविनाशी खंड है इसका विनाश नहीं होता है इरोप वासियों ने विनाशक सस्त्र बनाये अनोशस्त्र तो उसका फाल क्या मिलेगा उनको कि ऐसा विनाश होता है कि वहाँ सतियुग आही नहीं सकता है भारत में ही आ सकता है ये भी समझाना पड़ता है बाप का जन्म भी यहां होता है उनका दिव्य नाम जो मनुश्यों सद्रुष्य नहीं है बाबा आए है निकाल ले दुख की दुनिया से निकाल ले अभी तुम सिर्फ बाप और घर को याद कर फिर तुम राजधानी में आ जाएंगे अभी क्या करो तो सत्युक्य राजधानी में आ जाएंगे ये तो आसूरी राजस्थान है बाप ले जाते हैं दैवी राजस्थान में और कोई तकलीफ नहीं देते हैं सिर्फ बाप और वर्से को याद करना है ये हैं अज्यपाजाप इस याद को अज्यपाजाप कहते हैं जपना न पड़े रटना न पड़े ऐसा अज्यपाजाप निरंतर याद और बाबस पस्टी करन करते हैं मुख से कुछ भी कहना नहीं रटना नहीं है बोलना नहीं सुक्ष्म में भी कुछ कहना नहीं मन में भी रिपीट नहीं करते रहना है क्या करना है, silence में, बाप को याद करना है, और कहीं भी घर बैठे भी याद कर सकते हैं, बांधेलियां भी घर बैठे सुनती हैं, उनको छुटी नहीं मिलती हैं, हाँ घर बैठे भी पवित्र रहने की कोशिश करूँ बोलो, उनको बताओ, पती को क्या बताओ, हमको स्वप्न में डैरेक्शन मिलते हैं, भगवान हमें डैरेक्शन देते हैं कि पवित्र बनो, अभी मौत सामने खड़ा है, तुम अभी वानप्रस्थ अवस्था में हो, तो वानप्रस्थ में कभी विकार का ख्याल थोड़े ही होता है, ऐसा ऐसा उनको बताओ कि मुझे बगवान स्वप्न में आकर ऐसे से कहते हैं, अभी बाप सारी दुनिया के लिए कहते हैं, सभी की वानप्रस्थ अवस्था है, ऐसे नहीं है, सिर्फ कि हम ग्यान में चले, जो बुजर्ग है, बच्चों को शादी कराएं, बाद में वो जब बड़े हों तो ग्यान में चले, ऐसे नहीं, बाबा कहते हैं, सभी की वानप्रस्थ अवस्था हैं, सभी को वापस जाना है, तो घर को याद करना है, फिर आना भी भारत में है, मुख तो घर की तरफ ही होगा न, बस बाद की बच्चों को और कोई तकलीफ नहीं दी जाती है, बड़ा सहज है, सहज है या मुश्किल, सहज है, माताओं का आवाज नहीं आ रहा है, है, आच्छे, बड़ा सहज है, देखो बाबा माताओं से क्या बात कर रहे हैं, घर में बैट भल भोजन बनाओ, शिव बाबा की याद में, घर में भोजन बनाते हो, तो पती याद रहता है, ना, इनको यह अच्छा लगेगा, इनको यह नहीं अच्छा लगेगा, तो याद करते हो, बाबा कहते हैं, कि ये तो, ये तो कौन है, पतियों का पती है, उनको याद करो, जिससे किस जन्मों के लिए वर्सा मिलता है, अच्छा, कोई को छुटी नहीं मिलती है, वहाँ भी रहकर बाप और वर्से को याद करना है, अपना तो तुम छुटकारा कर लो, उनको तो ज्ञान चलो, किसी को बुद्धी में नहीं बैठता है, तो वो विगन डालेंगे, बंधन डालेंगे, पर तुम घर बैठे पुरुशार्थ करके भी अपना छुटकारा कर लो, बाबा से पुरा वर्सा ले सकते हैं, धीरे धीरे तो छुटकारा मिलना ही है, हाँ, रुद्र ज्ञान यज्य में विगन भी जरूर पढ़ने हैं, लेकिन आखरीद, जब तुम्हारा प्रभाव निकलेगा, तो तुम्हारे चर्णों में माथा तेकते रहे, पर अगर हम हिम्मत से, लक्ष से, बाबा के श्रीमत पर चलते रहेंगे, तो आखिर वो दिन भी आएगा कि वो माथा तेकते रहे, बाकी विग्ण तो पढ़ते ही रहेंगे, इसमें धैर यद्धर नहीं, उतावला नहीं होना है, घर बैठे पतियादी मित्र संबंदियों को एक ही बात समझाओ, बाबा का फर्मान है, मुझे याद करो, वर्सा लो, क्रिष्ण तो हो नहीं सकता है, बाबा को ही याद करना है, बाप का ही परीचे देना है, जो सब जान जाएं, हमारा बाबा, शिव बाबा है, सारी दुनिया को पता चल जाएं, इसलिए बास, यही बात सब को समझाओ, कि बाबा कौन है, शिव बाबा कौन है, ऐसे नहीं, विनाश की बात, स्वर्ग की बात, साक्षात कार की बात, वो नहीं, बाबा कहता है, सब से पहले मेरा ही परीचे सब को दो, वह भी अभी याद अच्छी रह सकती है, अन्त में तो हल चल होगे, उस समय याद नहीं रह सके, मेहनत पड़ेगे, अभी से अभ्यास करेंगे, तो अन्त में याद रह सके, बाकी थोड़े समय के लिए, ये बंधन, मारपीत आद है, आगे चल, ये सब बंध हो जाएंगे, कोई बिमारी, कोई कोई बिमारी होती है, जो जट छुट जाती है, कोई वर्ष, दो वर्ष तक भी चलती है, तो उसमें भी उपाई यही है, बाबा केते हैं, चलो भाई, दवा याद जो करना है, वो करो, लेकिन दवा भी करो, दुआ भी करो, और योग करो, बाबा को याद करो, तो बाबा क्या उपाई बताते हैं, इसमें भी उपाई यही है, बाबा को याद करते करते बंधन शुट जाएंगे, ये भी कर्म के बंधन का एक प्रकार है बिमारी संबंधों का बंधन जो नहीं मानते हैं विग्न डालते हैं इसलिए हर बात में धीरज चै बाबा कहते हैं जितना तुम याद करेंगे उतना विकर्म विनाश होंगे बुद्धी हमारी वहां से तूटती जाएंगे विकारों से, विकारी संबंधों से, दुनिया से आज सकती तूटती जाएंगे ये विकर्मों के भी बंधन है विकार को ही नंबर वन विकर्म कहा जाता है अभी तुम विकर्मा जीत बनते हो विकर्माजीत याद से ही बना जाता है ultimate अखिर कर्मातीत बनना है पर कर्मातीत बनने से पहले विकर्माजीत बनना है और वो याद से बनेंगे सभी खाते खलास हो जाएगे जो भी कर्मों के उधार के खाते हैं वो सभी खलास हो जाएगे उसके बाद फिर सुख काका खाता शुड़ू होगा व्यापारियों के लिए तो बहुत सहज है कौन-कौन बिजनेस करते हैं हाथ उपर करो ये सब बाबा के बिजनेसमेन बच्चे माताएं भी हैं बिजनेस करने वाली देखो बहुत सारी इसलिए बाबा याद करते हैं व्यापारियों के लिए बहुत सहज है रोज हिसाब रखते हैं न समझते हैं कि पुराना खाता खलास कर फिर नया शुड़ू करना है याद करते रहेंगे तो जमा होता जाएगा जमा करने की विधी याद करते रहें याद नहीं करेंगे तो जमा कैसे होगा ये भी व्यापार है न बाबा तो कोई तकलीफ नहीं देते है धक्याद कुछ भी खाने का नहीं है भक्ती में तो कितने धक्ये खाते विनाश्ची कमाई में कितने धक्ये खाने पड़ते बाबा कहते हैं यहाद धक्याद कुछ भी खाने का नहीं वो तो जन्म जन्मांतर खाते ही आए अभी सत्य बाप कितना चीरिती समझाते हैं गौड ही सत्य बोलते हैं इसलिए God is truth कहते हैं क्योंकि भगवान ही सत्य बोलते हैं बाकी तो सब है जूट contrast तो देखो बाबा क्या समझाते हैं और मनुष्य क्या समझाते हैं कितना अंसर है ये हैं drama फिर भी मनुष्य है गरवड करेंगे बाबा के फिर सत्य बताएंगे ये हैं drama फिर भी ऐसे ही होगा अभी तुम जानते हो हम सद्गती को पाते हैं श्रीमत पर चलने से नहीं तो इतना उच्च पद नहीं मिलेगा तुम निमित बनते हो स्वर्ग में जाने वहां कोई विकर्म होता नहीं यहां विकर्म होता है तो सजा भी भोगनी पड़ते हैं जो श्रीमत पर नहीं चलते हैं उनको भी क्या कहा जाएं कौन सा टाइटल मिलेगा सोचो बुद्धी में जो श्रीमत पर नहीं चले उसको क्या कहा जाएं नास्तिक जानते हैं पर मानते नहीं तो नास्तिक भल जानते हैं बाबा आस्तिक बनाते हैं परंटु फिर भी अगर उनकी मत पर न चले तो नास्तिक ठेहरे ला और भक्ती वालों को हम क्या कहेंगे कि बगवान को मानते हैं पर जानते नहीं है इसलिए वे नास्तिक है बाबा हमें क्या कहते हैं तुम जानते हुए भी नहीं बाबा की श्रीमत पर चलते हो तो तुम नास्तिक श्री मत है स्रेस्ट बनने की सबसे उँचे ते उँच वो सत्गुरु है बाबा बैट बच्चों को सन्मुख समझाते कल्प कल्प समझाय ज़ते है कल्प कल्प समझाय था बाकी शास्त्र सब भक्ति मार्ग के है अनेक धेर के धेर शास्त्र है शास्त्रों की भी बहुत इज्यत रखते कहते हैं न इतने शास्त्र है कि इंसान बाकी सब काम छोड़ दे केवल शास्त्र पढ़ने के लिए बैठ जाएं तो भी जीवन पुरा हो जाएगा लेकिन शास्त्र पूरे नहीं होंगे इतने शास्त्र है जैसे शास्त्रों को परीक्रमा देते हैं वैसे चित्रों को भी परीक्रमा दिलाते हैं अब बाबा कहते हैं अब देखो बाबा क्या कहते हैं बहुत मुख्य तीन चार पॉइंट्स बाबा बता रहे हैं अब बाबा कहते हैं, इन सभी को भुल जाओ, सब जो शास्त्रों का अगड़म बगड़म पढ़ा था, वो सब भुल जाओ, एक दम बिन्दू बन जाओ, क्योंकि वो तो विस्तार है न, अब सार में आजाओ, बिन्दू बन जाओ, और बिन्दी लगा दो, और कोई बातें सुनो नहीं, Here no evil, see no evil, talk no evil, एक बाप के सिवाए, दूसरे कोई की बात मत सुनो, क्योंकि आत्माएं अलपग्या है, उसकी बात नहीं सुनो, और शरीरी बन जाओ, और सब कुछ भूल जाओ, देखो कितनी अच्छी बातें बाबा नहीं करें, तुम आत्माएं शरीर के साथ सुनती हो, बाबा आकर ब्रह्मा द्वारा समझाते हैं, बच्चों को सद्गती का मार्ग बतलाते हैं, भल पहले कितने भी यत न किये, परंत मुक्ती जीवन मुक्ती कोई पा नहीं सकते, कल्प की आयू भी लंबी कर दी हैं, जिनकी तकदीर में होगा तो सुनेगा, तकदीर में नहीं हैं तो आन सके, यहां भी तकदीर की बात है, बाबा समझाते कितना है, सहज है, कोई कहते हैं हमारा मुख नहीं खुलता है, माना हम समझा नहीं पाते हैं बाबा का ग्यान, तो बाबा कहते हैं अरे इतनी सहज बात है, बाब और वर्सी को याद करना है, इतना भी तुम नहीं समझा सकते हैं, अब उनको ही संस्कृत में कहते हैं मन मना भव, शिव बाबा है सभी आत्माओं का बाब, क्रिश्न को बाब कहने हैं सकते, ब्रह्मा भी बाब है सारी प्रजा का, अब बताओ, आत्माओं का बाब बड़ा या प्रजा का बाब बड़ा, कौन बड़ा, देखो ब्रह्मा के तन में बैठके ही बोल रहे हैं शिवा, कि मैं बड़ा या ब्रह्मा बड़ा, बड़े बाबा को याद करने से, ब्रह्मा बाबा कहते हैं, बड़े बाबा को याद करने से प्रारब्द स्वर्ग का वर्सा मिलेगा, आगे तुम्हारे पास बहुत आएंगे मैंने जैसे जैसे समय आगे बढ़ता जाएगा जैसे आज वो समय आगया बहुत लोग बाबा के पास ग्यान सुनने आते हैं जाएंगे कहां बाबा कहते हैं जाएंगे कहां आते रहेंगे जहां बहुत लोग जाते हैं एक दो को देख बहुत और भी गुस पड़ते हैं तुम्हारे में भी वृद्धी को पाते रहेंगे विग्न कितने भी आएं उन खिटपिट से पास होकर अपनी राजधानी तो स्थापन करनी ही है कितने भी विग्नाएं पर अटकना नहीं है रामराज्य स्थापन कर रहे हैं रामराज्य है नई दुनिया तुम जानते हो हम अपने ही तनमन धन से भारत को स्वर्ग बना रहे हैं श्री मत पर कोई से पहले तुम ये पूछो कि परम पिता परमात्मा से तुम्हारा क्या संबंध है प्रजा पिता ब्रह्मा से क्या संबंध है ये हैं बेहत का बाबा फिर हैं बिरादरिया एक से ही निकली हुई है न एक देवता फिर उससे कितनी बिरादरिया निकली परम पिता परमात्माने प्रजा पिता ब्रह्मा द्वारा स्रिस्टी रची है अर्थात पतित से पावन बनाया दुनिया कुछ भी नहीं जानते है हम सो पुझ्य हम सो पुझारी गाते हैं परन्तु वे फिर भगवान के लिए कह देते हैं भगवान के लिए वो कह देते हैं आप यही पुझ्य आप ही पुझारी ऐसे भगवान के लिए कह देते हैं तो बाबा कहते हैं कि अगर भगवान ही पुजारी बने तो फिर कौन पुझ्जी बना है ये पूछना चाहिए बच्चों को हम सो का अर्थ समझाया है हम सो शुद्र थे अब हम सो देवता बन रहे हैं चक्र को तो याद कर सकते हो ना चक्र माना हमारी अपनी ही स्टोरी है हमारा अपना ही इतिहास है वो तो याद कर सकते हो ना गाया भी जाता है सन शुद्र फादर सोज सन फिर सन शुद्र फादर अच्छा मीठे मीठे सिकी लधे बच्चों प्रती, मात पिता, बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते रुहानी बच्चों की रुहानी बाप को नमस्ते